Hi guys, this is Swati, your English educator from Magnet Brains. And हम क्या पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं tenses, जिसमें आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे पास्ट टाइम में जो लास्ट टेंस होता है, which is Past Perfect Continuous Tense. Obviously नाम से तो बड़ा हैवी लगता है एंड है भी ये एक एडवांस टेंस, बट हम इसको बहुत इजीली समझेंगे कि किस तरीके से ये टेंस का स्ट्रक्चर फॉर्म होता है, कहाँ ये यूज़ किया जाता है, इसका नेगेटिव सेंटेंस कैसे फॉर्म होता है, इंटरोगेटिव सेंटेंस कैसे फॉर्म होता है, कॉन्ट्रैक्शंस कैसे यूज़ होते हैं इसमें, और फाइनली कुछ एक्सरसाइजेस ताकि आपका फंडा एकदम क्लियर हो जाए। So we are going to begin, let's start. सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि जो पास्ट में जब मैं बोलती हूँ परफेक्ट कंटिन्यूस की बात, मतलब कोई काम हो रहा था। देखो, पहले तो तुम ये समझ लो कि हम ऑलरेडी वैसे तो बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि जब मैं बात करती हूँ यहाँ पे, ये रही मेरी टाइमलाइन, ये हूँ मैं यहाँ पे प्रेजेंट, ठीक है। जब मैं वैसे तो बात करती हूँ, देखो क्या बोल रहा है वो, Past Perfect Continuous, ठीक है, Past Perfect Continuous Tense. अब क्या आ रहा है यहाँ पे, परफेक्ट आ रहा है, लेकिन परफेक्ट किस चीज के लिए, पास्ट के लिए आ रहा है। तो मैं हैज तो नहीं लगाऊंगी, हैव भी नहीं लगाऊंगी, मैं क्या लगाऊंगी, हैड लगाऊंगी। ये तो कंफर्म हो गया, मेरा हेल्पिंग वर्ब हैड ही आएगा, ठीक है। और क्योंकि वो बोल रहा है कंटिन्यूस टेंस है, और कंटिन्यूस टेंस की कौन सी पहचान होती है कि उसमें आ जाता है वर्ब में आईएनजी आ जाता है। अब आईएनजी आ रहा है मतलब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही होगा जिसमें आईएनजी लग रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्योंकि ये Past Perfect Continuous है तो मुझे एक बीन बजानी पड़ेगी जिसको मैं लगा दूंगी यहाँ पे। बन गया मेरा structure, that's it. Subject plus had plus बजाओ बीन और लगा दो वर्ब में आईएनजी। लेकिन ये यूज कहाँ होता है, करते क्या है, हम वो समझेंगे। जैसे मान लो, अब ये क्योंकि Past Perfect Tense है, कंटिन्यूस टेंस है, यहां मैं बात कर रही हूं एक एक्टिविटी जो पास्ट में कभी चालू हुई थी, पास्ट में कभी चालू हुई थी और चली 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 कंटिन्यू हुई और पास्ट में जाके वो खत्म भी हो चुकी है, खत्म भी हो गई, पास्ट में गई। तो यहाँ पे किस तरीके से बोलेंगे, मैं दो घंटे से पढ़ाई कर रही थी, मतलब यहाँ पे तुम्हारे दो घंटे हुए, तुम बता रही हो पहले की बात, दो घंटे से मैं पढ़ाई कर रही थी, खत्म हो गई पढ़ाई, प्रेजेंट से कहीं कोई लिंक नहीं है।
ठीक है, अब हम यहाँ समझते हैं। The Past Perfect Continuous Tense shows that an action that started in the past continued up, continued up until another time in the past. मतलब अभी जो मैंने बताया वही। Unlike the present perfect continuous tense, जो कि हमें क्या बताता है, present perfect continuous tense हमें क्या बताता है, एक बार हम रिकैपिचुलेट करते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट बताता है कि कोई काम जो था वो पास्ट में स्टार्ट हुआ और अभी खत्म नहीं हुआ है, प्रेजेंट में आके वो कंटिन्यू हो रहा है, मतलब वो काम अभी तक खत्म नहीं हुआ है, पास्ट में चालू हुआ था और अभी तक खत्म नहीं हुआ है। जैसे कि मैं सुबह 10 बजे से पढ़ रही हूँ, मतलब सुबह 10 बजे मैंने पढ़ाई चालू की थी, अभी 2 बज रहा है, मैं पढ़ रही हूँ और अभी भी मैं पढ़ ही रही हूँ। ठीक है, पास्ट क्या बताता है कि आपकी एक्टिविटी चालू तो हुई और यहाँ जाके खत्म भी हो गई। ठीक है, सो यहाँ पे क्या होता है, unlike the present perfect continuous which indicates an action that began in the past और वो प्रेजेंट में कंटिन्यू हो रहा है, जो Past Perfect Continuous Tense होता है वो क्या इंडिकेट करता है कि कोई चीज पास्ट में चालू हुई, कंटिन्यू हुई पास्ट में और फिर एक टाइम के बाद पास्ट में ही जाके खत्म हो गई। जैसे कि आ, अगर मुझे बात करनी है कि मैं वहां पे, मैं 2 साल से यहाँ रह रही हूँ, तो 2 साल से यहाँ रह रही हूँ, मैं प्रेजेंट की बात कर रही हूँ प्लीज, यहाँ मैं 2 साल से रह रही हूँ, अभी भी मैं रह ही रही हूँ। अगर मैंने बोला मैं 2 साल से वहां रह रही थी, मतलब 2 साल मैं वहां पे रही और उसके बाद मैंने वो जगह छोड़ दी। ठीक है, अब यहाँ पे देखो बड़ा एग्जाम्पल, एक ऑनगोइंग एक्टिविटी थी पास्ट में, मतलब पास्ट में कोई एक्टिविटी चल रही थी लेकिन वो एक्टिविटी पास्ट में ही खत्म हो गई। ये है तुम्हारा प्रेजेंट, प्रेजेंट के पहले ही वो एक्टिविटी खत्म हो गई। ठीक है, अब यहाँ पे हम देखते हैं जो Past Perfect Continuous Tense होता है वो पास्ट परफेक्ट जैसा ही होता है, क्योंकि पास्ट परफेक्ट में क्या होता है, यही होता है ना कि एक एक्टिविटी पहले खत्म हो चुकी है, लेकिन ये हमें बड़े-बड़े एक्शंस के बारे में बताता है, ये हमें छोटे एक्शंस के बारे में नहीं बताता, बड़े-बड़े एक्शंस के बारे में बताता है। जैसे कि Ram started waiting at 9 A M। अब ये क्या है, Ram started waiting at 9 A M, ये है कि राम ने 9 बजे वेट करना स्टार्ट किया। Ram started waiting at 9 A M मतलब राम, इसमें हम यहाँ लिख देते हैं राम हैड स्टार्टेड। ठीक है, तो राम ने 9 बजे वेट करना स्टार्ट किया था। Okay, I arrived at 11 A M, मैं कितने बजे आया, 11 ए एम। तो हम यहाँ बनाएंगे एक टाइम लाइन, चलो यहाँ देख लेते हैं। ठीक है, राम ने वेट करना कितने बजे स्टार्ट किया, मान लो यहाँ पे 9 बजे, सुबह 9 बजे उसका वेटिंग पीरियड स्टार्ट हुआ, उसने वेट करना स्टार्ट किया। मैं कितने बजे आया, यहाँ क्या दिया हुआ है, मैं आया 11 बजे, तो अराउंड 11 बजे वो आया था, ठीक है, ही केम। तो बेसिकली राम ने कितने घंटे वेट किया? राम ने यहाँ से यहाँ तक अगर हम देख लें तो राम ने दो घंटे वेट किया, right. So Ram actually had to wait for कितने घंटे? दो घंटे। तो Ram had been waiting for me for two hours. Present continuous, sorry, present perfect continuous tense अगर होता है या Past Perfect Continuous Tense होता है, इसमें हम हमेशा टाइम यूज करते हैं। So to be more specific, तो हमने क्या बोला, व्हेन आई अराइव्ड, जब मैं आया, Ram had been waiting for two hours, Ram दो घंटों से वेट कर रहा था। आप पास्ट की एक एक्टिविटी के बारे में किसी को बता रहे हो, अरे बताए जब मैं पहुँचा ना तब ऑलरेडी बेचारा दो घंटे से मेरा वेट कर रहा था। So he had been waiting for me for two hours, ठीक है। तो कुछ और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं यहाँ पे। जॉन बहुत ही ज्यादा टायर्ड था, John was very tired, he had been running. वो टायर्ड क्यों था? क्योंकि वो बहुत दौड़ा था, मतलब उसने बहुत ज्यादा रनिंग की थी, इसीलिए वो टायर्ड था। ही हैड बीन रनिंग, वो रनिंग कर रहा था। तो यहाँ पे आप बात कर रहे हो राम जो था यहाँ पे वो बड़ा ही टायर्ड फील कर रहा था। क्यों टायर्ड फील कर रहा था? क्योंकि पास्ट में एक टाइम पीरियड के लिए वो क्या कर रहा था, वो रन कर रहा था, इसीलिए। तो Ram had been running, that's why he was feeling tired. Okay, I could smell cigarettes. Oh, मुझे सिगरेट्स की स्मेल आ रही है। Somebody had been smoking, कोई स्मोक कर रहा था, कोई जो था वो एक पर्टिकुलर टाइम के लिए स्मोक कर रहा था, इसीलिए जब मैं वहाँ पे गई थी मुझे सिगरेट की स्मेल आ रही थी। I could smell, I could मतलब पास्ट टेंस, ठीक है। Suddenly my car broke down. I was not surprised. It had not been running well for a long time. अचानक से मेरी कार रुक गई, लेकिन मैं सरप्राइज नहीं हुआ क्योंकि बहुत टाइम से वो ठीक से नहीं चल रही थी। तो बहुत टाइम से वो ठीक से नहीं चल रही थी, इसलिए जब उसकी कार एकदम से यू नो रुक गई उसको सरप्राइज नहीं हुआ। Had the pilot been drinking before the crash? Oh, क्या जब प्लेन क्रैश हो गया उसके पहले जो पायलट था क्या वो ड्रिंक कर रहा था, मतलब क्या वो अल्कोहल कंज्यूम कर रहा था? तो यहाँ पे आपका प्लेन क्रैश हो गया, उसके पहले क्या आपका जो पायलट था वो अल्कोहल ले रहा था? So guys that is our Past Perfect Continuous Tense. Past, अब यहाँ स्ट्रक्चर देखो, सबसे पहले तो ऑब्वियसली हर जगह आ जाता है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद आता है परफेक्ट को कौन सा, आ, कौन सा वर्ड बताता है, हैज, हैव, हैड। हम बात कर रहे हैं कौन से टेंस की, पास्ट परफेक्ट, तो आपको लिखना पड़ेगा हैड। उसके बाद आप बजाओगे एक बीन, क्योंकि हम बता रहे हैं हम Past Perfect Continuous की बात कर रहे हैं, तो हमने उसके साथ ऐड किया बीन। अब क्योंकि ये कंटिन्यूअस टेंस है, क्योंकि ये कंटिन्यूअस टेंस है, हमने लगा दिया वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस, ठीक है। जैसे आई आई के बाद हमने लगाया परफेक्ट का हैड और उसके बाद बजाई बीन, उसके बाद हमने लिखा राइट जिसको हमने लिखा आईएनजी फॉर्म में, हो गया ये कंटिन्यूस। तो Perfect Continuous Tense. और ये क्योंकि हैड है तो हैड बताता है Past Perfect Continuous Tense, ठीक है। I had been writing articles on various topics for 3 hours. हम जो हैं बहुत सारे अलग-अलग टॉपिक्स पे आर्टिकल्स लिख चुके हैं फॉर 3 आवर्स, मतलब हम 3 घंटे तक लिख रहे थे, लिख चुके थे, वहां पे हम बहुत काम कर रहे थे। He had been reading different kinds of books since morning. वो सुबह से अलग-अलग तरीके की बुक्स पढ़ रहा था, ठीक है। एक काम था जो हो रहा था वो अभी खत्म हो गया है। अब हमको यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल्स देखने हैं। दे हैड बीन, दे के साथ चाहे हो या ही हो या शी हो, इट हो, हर जगह हैड लगेगा। हैड और बीन तो लग ही जाएगा और उसके बाद आपका वर्ब जो है वो आईएनजी फॉर्म में आ जाएगा। Simple. So they had been playing football in that field before it started to rain. So बारिश हुई उससे पहले वो लोग उस फील्ड में फुटबॉल खेल रहे थे। Jane had been gossiping in the coffee shop for 2 hours. Jane जो है पिछले 2 घंटों से वो वहां पे कॉफी शॉप में जो है वो बातें कर रही थी, गॉसिप कर रही थी। तो यहाँ पे अभी आप प्रेजेंट में यहाँ पे हो, आप क्या बता रहे हो, अरे वो पिछले 2 घंटे से वहां पे ना वो कॉफी शॉप में बतिया रही थी, that's it. Tom had been travelling around the world since the month of December. अब टॉम जो है यहाँ पे दिसंबर है, दिसंबर से वो पूरा वर्ल्ड के चक्कर है, since the month of December वो तब से जो है कर रहा था। Tom had been travelling around the world since the month of December. उसके बाद वो रुक गया है, अब वो नहीं कर रहा है। We had been shopping in the shop before we came home. तो यहाँ वो लोग घर आ गए, लेकिन घर आने के पहले वो लोग क्या कर रहे थे, शॉपिंग कर रहे थे। So we had been like you know we had been shopping before we came home. तो we had been shopping before we came home. I had been singing different kinds of songs for an hour. I had been singing. So ये मेरा प्रेजेंट है, प्रेजेंट के पहले कहीं पूरे 1 घंटे के लिए वो गाने गा रही थी। अब हम यहाँ पे देखेंगे नेगेटिव सेंटेंस कैसे फॉर्म होते हैं। देखो सिंपल सी बात है, क्या करते हैं हम, सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट के बाद होता है हेल्पिंग वर्ब। हमें सिंपल सिंपल पता है सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब होता है, उसके बाद आ जाता है आपका वर्ब और जिसमें होता है आईएनजी फॉर्म, जो भी फॉर्म होता है, और आपका ऑब्जेक्ट होता है। ये तो एक सिंपल वाला है। जब मैं बात कर रही हूँ पास्ट परफेक्ट की, तो ये हो जाएगा सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा मेरा हैड, हैड के साथ बजाऊंगी मैं बीन, और उसके बाद आ जाएगा वर्ब का आईएनजी फॉर्म और प्लस हो जाएगा ऑब्जेक्ट। ठीक है, अब ये सब्जेक्ट है, मुझे बनाना है नेगेटिव सेंटेंस, तो ये हैड और बीन को मैं नॉट लगा दूंगी बीच में, तो ये हो जाएगा हैड नॉट Been plus rest of the sentence. ठीक है, ऑफ कोर्स वर्ब में आईएनजी फॉर्म आएगा, तो क्या हो जाएगा? I had not been looking there. मैं तब से वहाँ नहीं देख रही थी। I had not been looking there. अब हम इसके कुछ एग्जाम्पल समझेंगे। दे हैड, हैड के बाद क्या लगा दिया हमने? नॉट। तो they had not been playing. तो ये है, देखो यही है हमारा पूरा स्ट्रक्चर जो हमें बताता है कि हम Past Perfect Continuous की बात कर रहे हैं। हैड मतलब पास्ट और परफेक्ट हो गया और बीन प्लेइंग हो गया कंटिन्यूअस टेंस। नेगेटिव बनाना था तो बीच में लगा दिया नॉट। ठीक है, Jane had not been gossiping in the coffee shop for two hours. Jane पिछले दो घंटे में, दो घंटे से कॉफी हाउस में बात, बातें नहीं कर रही है, गॉसिप नहीं कर रही थी। Tom had not been travelling around the world since the month of December. Tom दिसंबर से पूरा वर्ल्ड नहीं घूम रहा था। We had not been shopping in that shop before we came home. हम उस जगह पे शॉपिंग नहीं कर रहे थे, घर आने से पहले हम शॉपिंग नहीं कर रहे थे। तो यहाँ पे हमने हैड और बीन के बीच में भी लगा दिया नॉट। हर जगह हमने यही काम किया है, हैड और बीन के बीच में लगा दिया नॉट। जब मुझे क्वेश्चन बनाना है तो मैं क्या करूँगी, जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं हम, ठीक है। मान लो एग्जाम्पल है आई हैड बीन लिसनिंग, मैं तब से सुन रही थी, ठीक है। I had been listening. Negative had और बीन के बीच में हम लगा देंगे नॉट, तो ये क्या बन जाएगा, I had not been listening, ठीक है। I had not been listening. ये तो हमें समझ में आ गया। जब मुझे क्वेश्चन बनाना होता है मैं हमेशा क्या करती हूँ, जो मेरा ऑक्सिलरी वर्ब है उसको सब्जेक्ट के पहले लगा लेती हूँ। ऑक्सिलरी वर्ब मेरा क्या है, हैड, इसे लगाना पड़ेगा मुझे सब्जेक्ट के पहले। तो ये क्या हो जाएगा, हैड आई बीन लिसनिंग, क्या मैं सुन रही थी, ठीक है। हैड आई बीन लिसनिंग, क्या मैं तब से सुन रही थी, हैड आई बीन लिसनिंग। और of course it's a question, so question mark आ जाएगा। यही हमारा स्ट्रक्चर है इंटरोगेटिव सेंटेंसेस का, ठीक है। So had I been listening to you, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल्स हम देखेंगे। क्या वह फुटबॉल खेल रहे थे before it started to rain? Had they been playing football in that field before it started to rain? तो हमने दे के बाद जो हैड आया था उसे हमने पहले लगा लिया, ठीक है, और हो गया हैड, फिर सब्जेक्ट, फिर आ गया आपका बीन और वर्ब में आईएनजी फॉर्म, बाकी का सेंटेंस।
Had Jane been gossiping in the coffee shop for two hours? क्या जेन कॉफी शॉप में दो घंटे से गॉसिप कर रही थी? तो जेन, अभी हमने क्या बोला था, जेन हैड बीन गॉसिपिंग, अब बोलेंगे हम हैड जेन बीन गॉसिपिंग, तो हमने हैड को इधर लेके चले गए हम। Had Tom been travelling around the world since the month of December? क्या वह दिसंबर के महीने से घूम रहा था? तो यहाँ पे टॉम के पहले का हैड आ गया टॉम के आगे एंड हमारा बन गया question. Had we been shopping in that shop before we came home? क्या हम शॉपिंग कर रहे थे घर आने से पहले? तो हम क्या बोलेंगे, नहीं नहीं हम शॉपिंग नहीं कर रहे थे, लेकिन वी के पहले का हमने लगा दिया हैड। ठीक है, दैट्स इट, यही है हमारा इंट्रोगेटिव। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं, चाहे आई हो, यू हो, she, we, they, it, he, anything, हमें हमेशा लगाना है had been, had been, had been, had been, had been, had been. ठीक है, I had been buying, you had been buying, she had been buying, that's it. जब नेगेटिव है तो हैड और बीन के बीच में आ जाएगा not. I had not been buying, और हैड और नॉट को जब हम लिखते हैं टुगेदर तो कॉन्ट्रैक्ट करके हम उसे लिखते हैं हैड नॉट। तो I had not been buying, you had not been buying, she had not been buying, we had not been buying and they had not been buying. जब क्वेश्चन करना होता है तो ये जो हैड होता है उसे मैं सब्जेक्ट के पहले लगा देती हूँ, तो ये हो जाएगा had I been buying, had you been buying, had she been buying, had we been buying and had they been buying. अब हम देख लेते हैं यहाँ पे नटशेल में जब पॉजिटिव सेंटेंस होता है सिंपल आई लगाओ, हैड लगाओ, उसके बाद बीन लगा दो, आपके वर्ब में आईएनजी लगाओ, खत्म। You had been playing tennis. जब नेगेटिव होता है हैड और बीन के बीच में आ जाएगा नॉट। ये कैसे हो जाएगा, it had not been working well, we had not been expecting her, had you been drinking. यहाँ पे हमने क्वेश्चन में सब्जेक्ट और वर्ब की जगह, सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब की जगह बदल दी। ठीक है, सिंपल गाइस। अब हम देख लेते हैं कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन वैसे तो हम समझ चुके हैं। अगर आई हैड बीन होता है तो आई हैड ही होगा कॉन्ट्रैक्शन में, बीन नहीं आएगा। यू हैड जैसे हमने पहले समझा था, ही हैड बीन लिखना है तो हम इस तरीके से लिखेंगे, ही हैड को लिख लिया, ही अपोस्ट्रोफी डी और बीन लगा दिया, she had been, she apostrophe D और बीन। सेम काम करेंगे हम सबके साथ। ठीक है, अब अगर हमें नॉट है तो हम हैडंट बीन बोलेंगे, ये भी हम समझ चुके हैं। अब आते हैं कहाँ यूज होता है Past Perfect Continuous Tense। हम Past Perfect Continuous Tense को यूज कहाँ करते हैं? पहली चीज, duration before something in the past. एक ड्यूरेशन, एक period of time before something in the past, present से कोई कनेक्शन नहीं है। तो we use the Past Perfect Continuous to show that something started in the past, started in the past and continued for a period of time in the past, but it ended in the past. जैसे कि क्या हुआ, they had been talking for over an hour before Tony arrived. Tony के आने से पहले वो दो घंटे एक घंटे बात कर रहे थे। She had been working at that company for three hours, three years when it went out of business. मतलब उसने उस कंपनी में तीन साल काम किया था, तो वो जो कंपनी थी वो बैंकरप्ट हो गई, मतलब वो कंपनी बंद हो गई। तो उस कंपनी के बंद होने से पहले उस लड़की ने वहां पे तीन साल काम किया था। ठीक है, तो अगर आप इस तरीके से यहाँ पे देखो तो क्या होगा कि उसने काम करना चालू किया, तीन साल तक काम किया, बाद में कहीं जाके वो कंपनी बंद हो गई, लेकिन वो बता रहे हैं कि कंपनी जो थी वो तीन साल तक वो उसने वहां पे काम किया था। How long had you been studying French before you moved to Paris? अच्छा, पेरिस आने से पहले, पेरिस मूव करने से पहले आप कितने टाइम से फ्रेंच पढ़ रहे थे? I had not been studying French very long. मैं बहुत टाइम से फ्रेंच नहीं पढ़ रहा था। ओके, अब है cause of something in the past. हम present Past Perfect Continuous Tense तब भी यूज करते हैं जब कोई कारण होता है। कारण मतलब कॉज ऑफ समथिंग, कोई चीज किसी चीज की वजह से हुई है। तो जैसे आपका यहाँ पे पास्ट है, एग्जाम्पल से समझते हैं, ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। जेसन वाज टायर्ड, पास्ट में यहाँ पे देखो ये तुम्हारा प्रेजेंट हो गया, पास्ट में जेसन जो था वो टायर्ड था, लेकिन वो टायर्ड क्यों था उसका रीजन है, बिकॉज वो थोड़े टाइम तक जॉगिंग कर रहा था, इसलिए जब मैंने उसे देखा तब वो टायर्ड था। Sam gained weight because he had been over eating. तो सैम ने यहाँ पे जाके वेट गेन कर लिया, क्यों? क्योंकि उसके पहले वो ओवर ईटिंग कर रहा था। Betty failed the final test because she had not been attending classes. तो बेटी जो थी उसने ये पूरे टाइम में क्लास अटेंड नहीं करी, तो वो यहाँ जाके फाइनली फेल हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे हम बता दें जब कोई किसी चीज का आंसर हो, लाइक ये क्यों हुआ, इसका कॉज क्या था। देखा जाए तो सेंटेंस वही है, हर जगह हम यूजुअली यही करते हैं, बट ऑफ कोर्स जब हम यूज की बात करते हैं तो इट्स लाइक इट्स फ्लैटरिंग।
To show an action that had been going on before another past action. अभी ये सेम चीज ही है, एग्जाम्पल देख लेते हैं। Tendulkar had been playing for two hours before he was run out. तो रन आउट होने से पहले वो दो घंटे तक खेल रहा था। He had been playing in the ground before it started raining. बारिश स्टार्ट हो गई उससे पहले वो ग्राउंड में खेल रहा था। ठीक है, अब बॉस आती है सबसे इंपॉर्टेंट चीज। क्या मैम एक बात बताओ, जब हम पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की बात करते हैं तो भी तो यही होता है कि यहाँ से यहाँ तक आपने एक ड्यूरेशन में काम किया, तो ये पास्ट कंटिन्यूअस में और Past Perfect Continuous में डिफरेंस क्या है समझ लेते हैं। एग्जाम्पल देखो, he was tired because he was exercising so hard. ये क्या है? ये एक सिम, ये ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है। यहाँ पे हमने हैड वैड कुछ यूज नहीं किया है, वॉज यूज किया है। He was tired, ये है सिंपल पास्ट टेंस। क्यों? He was exercising so hard, ये है हमारा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। वो एक्सरसाइज कर रहा था, वो थका हुआ था क्योंकि वो एक्सरसाइज कर रहा था। यहाँ इसका मतलब क्या होता है कि वो उस मोमेंट पे एक्सरसाइज कर रहा था, वो थका था क्योंकि वो उस मोमेंट पे एक्सरसाइज कर रहा था। अब अगर इसी की जगह ही वॉज एक्सरसाइजेस की एक्सरसाइजिंग की जगह मैं अगर लिख दूं ही हैड बीन एक्सरसाइजिंग, तो हम ये बोलेंगे कि वो आजकल डेली एक्सरसाइज कर रहा है इसीलिए वो थका हुआ रहता है। देखो समझो, अचानक से सेंटेंस बदल गया। एक जगह आप कह रहे हो उसने अभी एक्सरसाइज किया इसलिए वो अभी थका हुआ था। एक जगह आप कह रहे हो this sentence emphasizes that he was tired because वो काफी टाइम से एक्सरसाइज कर रहा था एक पीरियड में, and it is possible that he was still exercising at the moment और that he has just finished. तो इसमें यह भी हो सकता है कि वो अभी भी एक्सरसाइज कर रहा हो, कंटिन्यू करेगा आने वाले टाइम में, या हो सकता है उसने अभी अभी कम मतलब जस्ट खत्म किया हो। लेकिन जब हम सिंपल पास्ट बोलते हैं मतलब वो एक्टिविटी पास्ट में टोटली खत्म हो गई। जब मैं बोल रही हूँ पास्ट परफेक्ट टेंस की, इसका मतलब वो कुछ दिनों से एक्सरसाइज कर रहा था, he had been exercising, maybe महीने भर से कर रहा हो, दस दिन से कर रहा हो, एकदम डाइट पे चला गया होगा, एकदम वीक हो गया होगा, तो वो उस टाइम पे एक्सरसाइज कर रहा था इसीलिए वो टायर्ड था। तो ये डिफरेंस होता है। ठीक है, कुछ और एग्जाम्पल से समझेंगे। Past continuous, simple past continuous क्या होता है? I was eating when the phone rang, जब मैं खा रहा था बेल बजी। I was sleeping when you arrived, जब तुम आए मैं सो रहा था। I was cooking when I burnt myself, मैं बस खाना बना ही रहा था तभी मैंने अपना हाथ जला लिया। अब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में देखो, I was eating when the phone rang, I had been, it had been raining, बारिश हुए जा रही थी। It had been raining when I left the house, जब मैं घर से निकला तब बारिश तब भी हो रही थी। I had been walking when the accident happened, तो जब ये एक्सीडेंट हुआ तब मैं काम कर रहा था या मैं वॉक कर रहा था। ठीक है, मतलब जब आपका एक लॉन्ग और कंटिन्यूअस एक्शन होता है पास्ट में, यहाँ पे क्या हुआ, वो एक छोटे छोटी चीज़ से इंटरप्ट हुआ, जैसे मैं खाना बना रही हूँ, वो मान लो दो घंटे का काम है, उसमें मेरा हाथ जल गया, ये एक छोटा सा इंटरप्शन था। जब हम पास्ट परफेक्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे एक लॉन्ग और कंटिन्यूस एक्शन है पास्ट में, जो उससे बहुत ही ज़्यादा छोटे इंसिडेंट से इंटरप्ट हुआ था। लेकिन यहाँ दोनों ही जगह समझने वाली क्या बात है कि एक जगह आप बता रहे हो, आप एक काम करे जा रहे हो, I had been doing this, ठीक है, एक जगह आपने एक पर्टिकुलर मोमेंट की बात करी है, ठीक है, एक फिक्स टाइम की बात करी है। So here guys we are done and now we are suppose to do the question and answers. We sleep, sleep हमें वर्ब दिया हुआ है, Past Perfect Continuous में रखना है। Past Perfect Continuous मतलब सब्जेक्ट हो गया, फिर आ, लेके आ जाना हैड बीन और उसके बाद लेके आ जाना वर्ब में फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा देना और बाकी का सेंटेंस लिख देना। अगर नॉट है तो हैड बीन के बीच में नॉट लगा देना, अगर क्वेश्चन है तो इस हैड को सब्जेक्ट के पहले लगा देना, ठीक है। तो अब हम इसके आंसर्स देखेंगे। आप वीडियो को एक काम करो, पॉज कर लो, आंसर सॉल्व करने की कोशिश करो और फिर हम जो है इसके आंसर्स देखते हैं। देखें, चलिए। सो ये क्या हो जाएगा, we had been sleeping, we had been sleeping for 12 hours when he woke us up. They had been waiting at the station for 90 minutes when the train finally arrived. मतलब वो स्टेशन पे बहुत देर से वेट करते थे, कितनी देर से, 90 मिनट से वेट करते, फाइनली जब ट्रेन आई उसके पहले। We had been looking for her ring for 2 hours and then we found it in the bathroom. हम 2 घंटे से उसकी रिंग ढूंढ रहे थे और फाइनली हमें वो बाथरूम में मिली। I had not been walking for a long time when it suddenly began to rain. तो मैं बहुत ज़्यादा जो थी, मतलब मैंने वॉक करना स्टार्ट ही किया था, मैं बहुत ज़्यादा देर से नहीं चल रही थी, लेकिन तभी बारिश स्टार्ट हो गई थी। ठीक है, इसके भी आंसर्स आप ही देने वाले हो, जल्दी जल्दी करो फटाफट। ओके, अब हम इसके आंसर्स चेक कर लेते हैं। ठीक है, how long had she been learning, तो बिल्कुल क्वेश्चन अगर आ गया तो बस शी के पहले लगा दो had. From Sinatara caught the flu because he had been singing in the rain too long. Again he, फिर आ गया had been और फिर आ गया आपका वर्ब में ing form. He had been driving less than an hour when he ran out of petrol. So यहाँ आ गया he had been driving, had been और driving. That's it guys. Now before I finish this session, we are going to understand something. ठीक है? So जब मैं सिंपल पास्ट की बात करती हूँ, जब मैं सिंपल पास्ट की बात करती हूँ तो मैं बोलती हूँ आई एट फूड। इसका मतलब क्या होता है? मैंने खाना खाया, मैंने खाना खाया, ठीक है, मैंने खाना खाया था, बस ये हो गया। ये होता है simple past, I ate food. यहां मैंने क्या किया, बस व-, अपना सब्जेक्ट प्लस वर्ब का सेकेंड फॉर्म प्लस मेरा ऑब्जेक्ट, यही किया है मैंने, सिंपल, गुड। अब जब मैं बात करती हूँ पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की, पास्ट कंटिन्यूअस में मैं क्या बोलती हूँ, I was eating food, I was eating food मतलब मैं खाना खा रहा था। यहां क्या हो जाएगा इसका मतलब, मैं खाना खा रहा था, ठीक है, मैं खाना खा रहा था। यहां का फंडा क्या होता है, आई मतलब सब्जेक्ट, फिर आ जाता है आपका वॉज या वर आ जाता है, और फिर आ जाता है आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जिसमें आप ऐड कर देते हो आईएनजी प्लस आपका ऑब्जेक्ट, ठीक है, कूल। अब मैं बात करती हूँ पास्ट परफेक्ट की। जब मैंने बात करी पास्ट परफेक्ट की, तब मैं इस चीज को कैसे लिखूंगी, I had eaten food, I had eaten food, इसका मतलब क्या होता है हिंदी में, मैं खाना खा चुका था, मैं खाना खा चुका था, मैं खाना खा चुका था, समथिंग दैट हैपेंड, ठीक है। इसका क्या होता है, subject plus had plus verb का थर्ड फॉर्म प्लस आपका ऑब्जेक्ट, राइट। और जब मैं बात करती हूं Past Perfect Continuous Tense की, तब मैं इसको किस तरीके से लिखती हूं, I had been eating food for one hour, मैं एक घंटे से खाना खा रही थी, ठीक है। अब इसका क्या है फंडा, इसका हो गया सब्जेक्ट प्लस क्या आ जाएगा, हैड बीन प्लस आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जिसमें आपने आईएनजी लगा दिया है प्लस आपका ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये है अपना पूरा पास्ट, समझे। सो सिंपल पास्ट मतलब I ate food, past continuous I was eating food, past perfect I had eaten food and past perfect continuous I had been eating food. अब इसमें आप टाइम मेंशन कर सकते हो, for one hour, since ten o'clock, anything like that. ये समझ में आ गया, then you are all sorted. ठीक है। So if you want you can take a screenshot, इसको आप अपने राइटिंग में, ब्यूटीफुल राइटिंग में अच्छे से लिख लेना, कंफ्यूजन्स कभी नहीं होगी। ठीक है। Now what we are going to do is we are going to say thank you because we are done here. ठीक है, we are totally done here. And obviously in our next class we are going to start with simple future tense. So guys, stay tuned, stay good, stay happy. I'm going to see you in my next class. Thank you so much. Bye.